देखो ये हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा विशे है क्या तुमने का साब आज जानेतिया कहेंगे दुर जी दुबारा उढ़ाईए आगे जी बहुत शुक्रिया और ये उत्रा घंट के टोपी बहुत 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 शुक्रिया मैं सदर हूँ तेवबंद मदर्सा बहुत बड़ा मदर्सा है मैं उसका भी सदर हूँ और मैं एक जमाने से ये उमीद में बिसके अंदर रखता था कि मैं किसी वक कहिरा शानन्द ये महाराज से मुलाकात करूँ लेकिन अब तक नहीं वहर चीज़ के एक वक्त मुकदर होता है आज इसका वक्ता मैं अपने आपको बहुत खुशकिसमत समझता हूँ कि महाराज से मेरी मुलाकात हुई मेरी गुफ्तगु हुई उन्होंने मुझ को बहुत सम्मान दिया मैं उनका अभारी हुई मैं अम्रीका भी गिया हूँ मैंने महाराज जी से ये बाद कही कि मैं वहाँ के वहां जा करके मुझे हर मुलग के लोग वहां मिले जो पहचाने जाते हैं अपनी शक्रत से अपनी जबान से अपने पहनावे से वो रोटी रोजी कमाने के लिए गए हैं ये लोग आपको वहां के बड़े-बड़े शहरों में मिलते हैं लेकिन गाउं में नहीं मिलते हैं इसनिए कि वहां रोट्री रोजी के उनके साधन नहीं होते हैं लेकिन मैं यह कहता हूँ कि हिंदोस्तान के अंदर आप किसी भी देहाग के अंदर चले जाएं वहाँ आपको हिंदू भी मिलेगा, मुसलमान भी मिलेगा और अतने जमाने से रहता हुआ मिलेगा कि उन्हें ये पता नहीं कि कितने सौ साल से यहां ये लोग रहे रहे हैं आपस में प्यार और महबत के साथ रहते हैं इसका मत्रब ये है कि हिंदू और मुसल्मान का खून एक ही है उनकी विराद्रिया एक है उनकी जबान एक है उनकी शक्र और सूरत एक है उनका रहन सेन एक ही तरीक एक है तो फिर दुनिया के अंदर फिर अपरस पार्टियों ने और हकूमतों ने यो भेद भाव पैदा कर रखा है मैं समझता हूँ कि किसी भी आदमी गुजिस का अपने किसी भी मदहब से थोड़ा बहुत भी संबंद है उसको इसकी ताइद नहीं किरनी चाहिए ये बात मैंने मौहजबागवजी से भी कही थी और मैं हर जगे कहता हूँ और मैं इसी पैगाम को लेकर के महाराज जी के पास आया हूँ महाराज जी कोई इस सिल्सले के अंदर कोशिश करनी चाहिए फिर खपरस्त पार्टियां आग लगाना चाहती है लेकिन हम मधभवी लोग हैं मधभ को मानने वाले हैं अगर हमारी आवाद इसके खिराफ उठेगी प्यार और महबब की उठेगी इंसानियत की गुन्याद की जीज़ाइब कीजिए मशाइख देवबन ओफिशल यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक करें ताकि आपको हमारी इसलामी वीडियो सबसे पहले पहुंच जाए